नमस्कार दोस्तों मम्ता की रसोई में आपका स्वागत है। मैं मम्ता दूबे आज बनाने जाए हूँ कच्छे चावल और आलू का बहुत ही चटपटा नास्ता। बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही स्वाधिश लगता है। तो फिर देर ना करते हुए फटा फट इस नास्ते की रेस्पी को सुरू करते हैं उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम कोई नए नास्ते की रेस्पी अप्लोड करें तो आप उसे सबसे पहले देख पाएं तो चलिए सुरू करते हैं तो यहां पर देखें एक दम करारा और टेस्टी नास्ता बनाने के लिए मैं रखती हूँ फ्राइंग पेन गैस पे और इसमें डाल देते हैं एक चम्मच ओयल और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा थोड़ा सा साबूत धनिया जो धनिया के बीज होते हैं और थो तरीके से चला लेंगे बहुत जादा प्याज को नहीं भूनना है उसके बाद हम बारीक कटी हुई हरी मिश डाल देंगे इसके जगर पे आप चीली फ्लेक्स भी डाल सकते हो यह देखें इस तरीके से हमने प्याज को भून लिया है और आप देख पारे होंगे कि प्याज क दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं बेसन डालने से इस नास्ते का स्वाध बहुत जादा बढ़ जाता है तो बेसन जरूर डालिएगा बेसन बहुत जर्दी भुन जाता है तो देखिए एक मिनट ही मैंने चलाया है गैस की फ्लेम मीडियम रखी है बेसन अच्छे से भुन गया है खुसबुग आ रही है अब मैंने तीन से चार आलू उबले हुए आलू है उन्हें मैस करके डाल दिया है और उपर से डाल दिया है थोड़ा सा नमक सारी चीजों को अच्छे से मिलाते हुए इस तरीके से हम बहुत अच्छे से उन्हें डाल देंगे धनिया, बारिक कटा हुए धनिया तो बीना बीच का बारिक कटा हुए टमाटर और हरी धनिया डाल के इसे बस हम 30 सेकेंड तक इसे अच्छे से मिला लेंगे टमाटर बिल्कुल संप्ट नहीं होना चाहिए और अगर आप चाहते हैं कि टमाटर ना डालें तो इसे skip कर सकते हैं लेकिन मेरी मानिये तो टमाटर जरूर डालिएगा इससे इस रेस्पी का स्वात कई गुना बढ़ जाता है अब इस स्टफिंग तयार है इसे दूसरे बरतन में निकाल लेते हैं और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देते हैं तब तक करते हैं आगे का काम यहाँ पर मैंने मिक्सर जार ले लिया है और आधा कप चावल मैंने दो घंटे पहले भीगा दिया था अब फुल के एक कप हो चुका है उसे डाल दिया है मैंने और इसे डालने के बाद हम डालेंगे इसमें चार चम्मच बेसन बेसर डालने से नास्ता और भी मज़ेदार बनता है यहाँ पे टोटल मैंने चार चम्मच बेसन डाल दिया है और बेसन डालने के बाद हम डालेंगे एक इंच अधरक का टुकड़ा जिसे मैंने अच्छे से छिलके इस तरीके से कट कर लिया था बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है तो अधरक आप जरूर डालें लेसन पसंदे तो लेसन भी डाल सकते हैं मैंने यहाँ पे लेसन नहीं डाला है तीन मैंने हरी मिर्च डाल दी है इस तरीके से साबुत हरी मिर्च है आप इसके जगह पे चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं इसके बार मैंने थोड़ा सा पानी डाला है बहुत जादा पानी आपको नहीं डालना है बस में दो से तीन चमच पानी डालके और ये देखे बिल्कुल महीन पेस्ट इसका बनके त्यार हो गया है मैंने इसे पीस लिया है आप देख पा रहे होंगे जैसे फेटा हुआ दही होता है उसी तरीके से बन गया है थोड़ा सा पानी मैंने मिक्सर जार में डाल दिया था लगबग दो चमच और उसे फिर इस बेटर में डाल दिया है तो ये देखिए बेटर हमारा बहुत ही बढ़िया बनके त्यार हुआ है अब इस बेटर को इस तरीके से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इस बेटर को ऐसे ही छोड़ देंगे हमें इसी तरीके का बेटर चाहिए जैसा आप देख पा रहे होंगे अब हम रखेंगे फ्राइंग पें गैस पे और बेटर में लगा लेंगे बहुत ही चटपटा सा तड़का एक चमच मैंने छोटे चमच से तेल डाल दिया है और उसके बाद डाला है कलोंजी इसे ओनियन सीड भी कहते हैं मंगरेल भी कहते हैं आप इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा तो इसको डालने से बहुत ही चटपटा स्वाद आता है और मैंने आदा चमच बारी कटा हुआ करी पता डाल दिया है और एक चमच बारी कटी हुई हरी मिज़ डाली है सारी चीजों को डालने के बाद हम थोड़ा सा चटकने देंगे और उसके बाद डाल देंगे एक बड़े सा इसका बारी कटा हुआ प्याज और अब हम क्या करेंगे इसे अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए भूल लेंगे प्याज को बहुत जादा नहीं भूनना है कलर चेंज होने तक नहीं भूनना है बस हलका सा इसे भून लेना है तो आप देखिए इस तरीके से चलाते हुए मैं भूल ले रही हूँ इस तड़के का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इस रेस्पी में तो आप इस तड़के को बिल्कुल इसकिप मत करिएगा तो यहाँ पर हमारा तड़का तयार है गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे और इस तड़के को मिला लेंगे अपने बेटर में तो यहाँ पर देखिए मैं डाल दे रही हूँ टेस्ट के कोर्डिंग नमक और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे तो यहाँ पर बहुत अच्छे से मैं इस तरीके से मिला लेती हूँ और यहाँ पर अगर आपका बेटर थोड़ा गाढ़ा लगता है तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं पर यह जो बेटर है बिल्कुल परफेक्ट है तो मैं पानी नहीं डालूँगी अब मैंने छोटा से एक फ्राइंक पेन गैस पे रखा है और उसमें हाप टीस्पून ओयल डाला है ओयल को चारो तरप इस तरीके से घुमा लेंगे और इसके बाद हम डाल देंगे बेटर तो यह देखिए लगबग डेर कर्ची मैंने बेटर डाल दिया है और इसे फैला लिया है इसे डालने के बाद अब हम क्या करेंगे इसे थोड़ी देर तक ढख देंगे ताकि यह जो ऊपर का हिस्सा है यह बहुत अच्छे से पक जाए तो यह देखिए ऊपर से यह जो बेटर का ऊपर ही भाग है हमारे नास्ते का वो सूख चुका है तो उस पे हम लगा देते हैं टोमेटो केचप बच्चों को बहुत पसंद आता है आप किसी रेस्पी में टोमेटो केचप लगाते हैं तो आप इसे जरूर लगाएं इसके जग़ा पे आप पीजा स्वास भी लगा सकते हैं इसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग तैार की थी उसे रखेंगे हाथों से रख सकते हैं अगर आपके हाथ जल रहे हैं या फिर नहीं रख पा रहे हैं तो आप इस तरीके से भी दबा के इसको फैला सकते हैं अच्छे से इस स्टफिंग को चारों तरफ फैला देंगे और फैलाने के बाद गैस की फ्लेम को हमें मीडियम पे ही रखना है ताकि हमारा नास्ता जले ना और इस तरीके से इसे फोल्ड कर देंगे दोनों साइडों से इसके बाद भी अलट पलट के सेख लेंगे बहुत ही सिंपल सा नास्ता है घर के इंग्रिडियन्ट से बनके तयार हो जाता है और खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है तो आप इस रेस्पी को क्या नाम देंगे मुझे कमेंट करके जरूर पसंद आएगी उपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है अंदर से चट पटा और सॉप्ट है मेरी ये रेस्पी आपको पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन जरूर प्रेस क भीडिएगा बेल बाते केजिए ओट गयां झा हिए傑 को लाइकन लीज को ही बाते कीजिएगा है इंडिएगा झाल को तो…